ये एक revenge thriller मुवी है mother and son की बारे में एक अनाद लटका लोगों से पैसे वसुल करने का काम करता है एक दिन एक औरत उसके पास आती और उसे कह थी कि मैं तुम्हारे मदर हूँ इसके बात क्या होता है या हमें इस explanation में जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं मुवी का first scene आता है और हमें दिखता है कि एक आदमी अपने आफ को fast कर मार देता है ये suicide कर लेता है इसके बाद हमारा main character Lee हमें दिखाए गया है Lee सोया होता है और उसे nightfall की problem होती है जब हम उसका घर देखते है तो वहाँ chicken के pieces और fresh देखते है उसके पास knife से target practice करने के लिए एक board होता है इस board पर वो एक औरत का poster लगाता है उसी पर वो हमेशा target practice करता है इसे पता है कि उसकी mother उसे छोड़ कर चली गई थी इसलिए वो बहुत ही woman को hit करता है इसे पता नहीं कि उसकी mother को ने इसलिए एक random poster उने लगाया हुआ है ली फिर काम करने के लिए बाहर निकल जाता है इसका जो काम है ये लोगों से पैसे वसुल करना है इसके main customers जो भी hand workers होते है जो हातों से काम करते है और instrument के साथ इनका लेना देना होता है ये इसके customers होते है ये उनको पैसे देता है पर इसके interest rate बहुत ही जादा होते है टाइम खतम हो जाता है तो लोगों को 10 गुना पै करना पड़ता है ये बहुत ही जादा हो जाता है इसे लोग पै नहीं कर पाते ली फिर उनके पास जाता है और उनके हाथ तोड़ देता है इसने अल्रेडी उनका इंशॉरंस निकाला होता है जब इनकी हाट टूट जाते है तो इसका मेडिकलेम कवर निकल जाता है और जितने पैसे इन्होंने उसे ओ किये थे वो सब वो पे कर देते हैं आज फिर यही काम करने के लिए ली बाहर निकलता है नेकसी में हमें एक वर्कर और उसकी वाइफ दिखाई गई है यह बहुत ही डर रहा होता है क्योंकि अब ली इसके हाथ पेर तोड़ने वाला है उसकी वाइफ भी वाउती है वो कहता है मैंने सिर्फ 3000 लिये थे यह 30 केसे हो गए उसकी वाइफ उसके कहती है कि तुम्हें अकल नहीं है तुमने इंशॉरंस पर क्यों साइन किया था वो कहता है कि मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी अब ली आने वाला है और यह बहुत इटेंशन में है तो आकरी बार वो अपने वाइफ के साथ इंटिमेट होना चाता है तब ही ली बहार आ जाता है और इन दोनों को जुदा कर देता है इस आदमे की वाइफ ली को पगड़ती है वो खेह दी है कि मेरे साथ तुम कुछ भी करो पर इसे जाने दो ली फिर हस्बन को बाहर निकाल देता है और शेटर बन कर लेता है यह अपने कपड़े उतर थी है पर उसे कुछ भी नहीं करता सिर्व उसके पीट पर थोड़ा सा मारता है उसे थोड़ा सा पनीश करता है और फिर बाहर भीग देता है ली हस्बन को अंदर लेकर आता है यह जो हस्बन है इसके ही महशिनों से उसका हाथ वो कुचल देता है जब जा रहा होता है तो वाइफ कहती है यह जब सुम तुम कर रहे हो इसके लिए तुम भुखतोगे सब जुर्मानों तुम भरना पड़ेगा ली को कुछ फरक ने पड़ता और वो वहाँ से चला जाता है घर जाते जाते वो चिकन लेकर जा रहा होता है एक गली आती है जिससे हो सटक जाता है यहाँ उसकी मदर उसके पीछे होती है उसका चिकन उसके हाथ से चला गया था तो उसके मदर उठा कर उसे दे देती है इसे अभी पता नहीं है यह इसकी मदर है यह फिर ली का पीछा करते हुए उसके घर तक आ जाती है ली टोर बन करने की कोशिश करता है पर वो करने नहीं देती फिर वो अंदर आती है ली के बरतन वेगरा माजने लग जाती है सब घर के काम वो करती है और फिर ली उसे बाहर निकाल देता है ली उसे पुछता है कि तुम ही हाग क्यों आई हो क्या मैंने तुम्हारा कुछ बिकाड़ा है इस ओरत के पास एक चाको होता है ली केरता है कि मार दो बीचे बीचे जाकर उसे कहती है कि वो जो माफ करतो मैं तुम्हें अबेंडन कर दिया था उसका वा नाम लेती है और उसे वो माफ कर दे इसके लिए उसकी माफिय मांगती है ली उस पर बिले उने करता उसे जापड मार कर वहाँ से निकल जाता है अब इमें दिखता है कि ली और एक वरकर के पास आता है यह जो वरकर है यह अपनी मदर के साथ बेठा हुआ है यह अपने मदर का बहुत ही खैल करता है ली जब वहा आता है तो उसे कुछ पैसे वह देता है वो इंट्रेस्ट सही से देनी पा रहा इसलिए ली उसे बहुत मारता है ली विर उसे एक कंस्ट्रक्शन साइट पर लेकर आता है यहाँ जो मदर है यह भी ली का पीछा कर रही है और यह सब देख रही है यह जो वर्कर है यह ली से कहता है अगर मैं कृपल हो गया तो मैं मदर का मैं खैल नहीं रख पाऊंगा इसे अच्छा तो मैं मर जाओ ली कहता है कि तुम मरोगे तो तुम मेरे काम के कुछ भी नहीं रहोगे और उस बिल्डिन से उसे नीचे किरा देता है यह बिल्डिन जादा हाई नहीं होती है जिससे इसके पेर टूट जाते है ली मदर को देखता है और कहता है कि अभी के अभी यहाँ से चले जाओ वरना मैं तुम्हें यहाँ से फिक दूँगा मदर कहती है कि तुम्हारे हाथों से मरना इतना बूरा भी नहीं होगा जब नीचे उतर कर वर्कर के पास आता है तो वर्कर कहता है कि तुम इसके लिए भुकतोगे तुमें भी मेरे जितना ही पेन होगा यह सब सुनकर जो मदर होती है इस आदमी के भी पेर पर मारती है वो उससे कहती है कि मेरे बेटे के भारे में तुम ऐसा नहीं बोल सकते है घर जाते जाते मदर ली से बोचती है आज तुम क्या खाने वाले हो मैं तुमारे ले कर लेकर आओँगे ली कहता है इमें खुद ही कर लूँगा जब ली घर पर आता है थोड़ी देर बाद मदर आती है उसके लिए एक फीश वो लेकर आती है ये फीश ली ले नहीं रहा होता तो ये अब वहाँ छोड़ कर चली जाती है इस फीश को तरवता देखकर ली उसे उठा लेता है और फीश टाइंग में रख देता है जब रात होती है तब ली इस फीश को फिर से देखता है तो फीश मर चुका होता है अब हमें थर्ड वरकर देखता है इसने में पैसे ले ले होती है और इसका भी time खतम हो चुका होता है यह हमें दिखता है कि अपनी mother को एक चिट्टी लिखता है इसके पास कुछ नीन की गोलिया होती है यह सब वो ले लेता है और suicide कर लेता है leave हो आता है उसकी mother की चिट्टी दिखता है worker की mother का पता अप उसे मिल चुका है तो उसके घर वो आ जाता है इस worker की जो mother होती है यह blind होती है यह कुछ भी करने पाती है यह फिर उसे पुछता है कि bank account, कुछ पैसे कहां तुमने रखे हैं उसे कुछ भी नहीं पताता अब यह अपने पैसे recover नहीं कर पाया यहां इस old lady का एक rabbit होता है जो उसको उठा लेता है ली के mother ने उस fish के साथ अपना number भी छोड़ा होता है यह number फिर ली लगाता है और उसे बात करता है उसे पूछता है कि क्या तुम्हें मैं mom पुकारू ऐसा तुम्हें लगता है मैं बिना mother के 30 साल तक रहा हूँ तुम मुझे छोड़ कर चली गई थी यह से वो बोलता है बहुत ही hurt हो रहा होता है mother फिर एक glory सुनाएं लग जाती है ली को यह लगता है कि यह बहुत ही पास से यह आवाज आ रही है दरवाजा खोलता है दरवाजा के बाहर ही उसकी mother बेटी हुए होती है वो फिर उसे अंदर बिटाता है उसे पुछता है कि तुम्हारे पास proof क्या है मेरे body पर एक birth माँख है उसके बारे मुझे पताओ mother कहती है कि मैं बहुत young थी जब मुझे तुम होए थे मैं तुम्हें छोड़ कर एक ही पल में चली गई थी मैंने कवे भी तुम्हारे body भी नहीं देखी थी ली फिर अंदर जाता है उसके body से एक flesh निकालता है और यह उसके mother को खाने के लिए दे देता है वो उससे कहता है कि अगर तुम मेरी mother हो तुम यह खा लोगी यह mother के लिए बहुत ही hard होता है पर इसे prove करना होता है कि यह उसकी mother है इसलिए वो खा ले थी है ली का mind बहुत ही twisted होता है उसे कुछ समझ में नहीं आता कि वो क्या कर रहा है हमने देखा था कि एक rabbit को ली ले कर आता है तो यह rabbit जो है अब इस apartment से निकल चुका है mother इस rabbit को दिख रही है इसका मतलब है mother ने इस rabbit को free कर दिया है जब next दिन आता है तो mother ली के लिए breakfast वेगरा ready करती है उसके लिए बहुत सारा खाना वो बनाती है ली breakfast करकर घर से निकल जाता है और एक worker के पास वाता है यह जो worker होता है यह अपने wife से बात कर रहा होता है इसकी wife pregnant होती है ली जब वहाता है तो ली से यह कहता है तुम मेरा एक हाथ तोड़ने वाले हो तो क्या तुम दो तोड़ सकते हो उसे और भी ज़ादा पैसो की जरूरत होती है अब इसे child होगा तो इसका ख्याल वो रखना चाता है ली से के लिए मान जाता है यह जो होता है यह guitar बज़ाता है तो ली से कहता है कि last बार मुझे guitar बज़ाना है ली उससे पुछता है कि ऐसे कैसे हो सकता है तो अपने son के लिए कैसे जीश सकते हो वर्कर उसे कहता है कि सब पैरेंट्स ऐसी ही जीते है ली को अब पुरा लग जाता है उसके हाथ अपनो तोडने नहीं वाला होता ली के पास इंशॉरंस के पैसे होते है वो भी उसे ओफर कर देता है वहाँ से फिर वो चला जाता है ली जब घर पर आता है तो अपनी मदर को पुछता है क्या तुमारे कुछ हस्बंड, कुछ सन, ऐसे कुछ है मदर गेती है कि कोई भी नहीं है ली फिर उटता है और उसके जो टार्गेट प्रैक्टिस पर वोमन होती है उसके पोस्टर को निकाल लेता है अपनी मदर को जो हिट करता था अब वो नहीं कर रहा और एक कंस्ट्रक्शन वर्कर होता है जिसके पैसे निकालने के लिए ली जाता है यह जो कंस्ट्रक्शन वर्कर है, यह मीडल एज्ट है यह कहता है कि आप में क्रिपल नहीं हो सकता ये उपर जाता है और बिल्डिंग पर चरता है ये वहाँ से नीचे गिर कर सूसाइड कर लेता है मदर जो होती है एक घर में ली की डायरी पढ़ रही होती है किनकिन लोग को उसने क्रिपल किया है या मार दिया है इस सब की लिस्टों पढ़ दिया जो नाम क्रॉस हो चुके होती है ये सब मर चुके है ये देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है ली उसके मदर के पास आकर बैठता है एक स्वेटर ली की मदर बुन रही होती है ली की मदर कहती है रिवेंज, जेलेसी ये सब चीज़े, सिर्फ पैसों की वज़े से होती है पैसे ही सब चीज़ों का शुरुवात भी है और अंद भी है ली जो है, सब काम अब छोड़ देने वाला है इसलिए अपनी मदर को कहता है कि अगर यहाँ कोई भी आए, तो दोर मत खोनना अपनी मदर के लिए अब वो वरी करने लग गया है बहुत सारे लोग को उसने मारा है तो कोई बदला लेने के लिए आ सकता है इसलिए वो यह वरी कर रहा है ये दोनों लंच खेलते है, शौपिंग मॉल में जाते है जिस तरह से छोटा बच्चा और उसकी मदर एक मज़े का दीन गुजारते है उसी तरह से ये गुजारना चाता है सिट्टी में क्लाउन होता है जो बच्चों के साथ खेल रहा होता है बच्चे जिस तरह से खेलते है उसी की तरह ये भी खेलता है Crown वैसे एक आदमी उस पर हसने लग जाता है तो यह मदर उस पर गुस्ता हो जाती है उसे पुछती है कि इतना funny क्या है वो से slap कर देती है यह आदमी मदर को मारने वाला होता है तो ली भी वहाता है ली उसे दमकाता है और वहाँ से चला जाता है यह फिर हमें एक भीकारी दिखता है यह जो भीकारी है इसको भी ली ने ही अपंग किया है यह फिर इनका पीछा करने लज जाता है इसका पीछा करते करते ली के घर में वो पहुच जाता है वो अंदर आता है और ली के मदर पर वो चाको रखता है वो कहता है कि तुम अब अपने आपको मार देने वाले हो वरना मैं तुमारी मदर को मार दूँगा उसे वो रॉकल देता है ली अपने आप पर उसे छिडग ले और फिर उसे आग पर वो चला देने वाला होता है उसे कहता है कि तुम शेतान हो जो पैसों के लिए ये सब करता है ली की मदर कहती है कि इसमें इसका कुछ फॉर्ड नहीं है जो पैर उसे हमेशा से चाहिए था ये कभी भी उससे नहीं मिला ली की मदर फिर इस भिकारी को जो हाथ होती है उसको बाइट कर लेती है अपने आपको उससे चुड़वा लेती है ली एक चाह को लेता है और उससे इसको मार देता है ये जो भीकारी होता है ये भागते भागते नीचे चला जाता है ली और उसकी मदर फिर डिसकस करते है ये जादा दूर नहीं जाएगा ये कही ना कही तो मर कर पड़ी जाएगा मदर फिर देखती है तो ली जो होता है, रात में उसे बहुत दर्द होता है जब नेक्स दिन, ये तो हम बेक्वास्ट कर रहे होते है तो ली कहता है, ये फिर से अकेला ने जी सकता मदर स्वेटर बून रही होती है तो उससे पुछता है क्या है मेरा birthday present है मदर कुछ पे नहीं बोलती है ली कहता है कि मेरे लिए ये थोड़ा छोटा हो रहा है ली जब काम के लिए जाता है तो मदर ली का एक secret press होता है जाओ वो सब hide करता है यहां वो पहुच जाता है तुमने मुवी के फर्स में देखा था एक आदमी ने अपने आपको मार लिया है उसकी जो बॉड़ी होती है यह उस प्लेस में होती है मदर यह देखकर बहुत दिलोने लग जाती है यह जो स्वेटर उसने बुना होता है यह इसको पहना देती है लिया अपने बॉस के पास आये होता है उससे कहता है कि मैं अपनी काम छोड़ देने वाला हूं उसका बॉस उसे बहुत मारता है लिया का बॉस उसे कहता है कि मैंने सिब तुमें उन्हें क्रिपल करने के लिए बोला था उन्हें मार दो या उन्हें क्रिपल कर दो ऐसा मैंने कभी भी तुमसे नहीं कहा था तुम्हें इस काम से अब चले जाने वाले हो पर कोई ना कोई तुमसे रिवेंज लेगा ली अपने मदर को कॉल करता है और वो फोन नहीं उठा रही होती है फिर वो घर पहुच जाता है उन्हें मदर को कहता है कि मैं बहुत तुम्हारे लिए वरीड था क्योंकि तुम फोर नहीं उठा रही थी मदर भी उसे स्वारी कहती है आज चो होता है ली का बड़े होता है ये दोनों उसके लिए केक काटते है ली की मदर उसे कहती है कि चलो आज एक ट्री हम प्लाण करेंगे रिवर के पास आते है और इस ट्री को प्लाण कर देते है ये एक पाइन ट्री होता है जो वाटर के पास नहीं जी सकता है तो ली उससे पुछता है मदर कहती है कि हर आदमी कभी ना कभी तो मरी जाता है ली कहता है कि ऐसा मत बोलो उसके मदर मर जा है ऐसा उसे नहीं लग रहा नेक्स दिन ली को कॉल आता है और उसके मदर इस कॉल पर होती है उसके मदर को कोई मार रहा है ऐसा उसे लगता है उसके मदर को कोई मारा है उसकी मदर चिला रही है यह सब उससे सुनाई देता है ऐसा कुछ भी हो नहीं रहा होता क्योंकि मदर जोती है या अपने आप ही यह सब आवाज निकाल ले होती है ली की घर को यह सब तैसनेस कर देती है क्योंकि ऐसा लगे कि मदर को कोई लेकर चला गया है उससे बदला कोई लेना चाता है इसलिए यह सब हुआ है इसा उसे लगता है ली को मालों में जिन लोगों को लीने हट किया है उनमें से की गए होगा जिसने उसके मदर को अप्ड़र्ट कर लिया होगा अब सब लोगो के पास हो जा रहा है वो एक आदमी के पास आता है यह wheelchair पर होता है उसे बहुत ही गाले देता है और curse करता है एक आदमी को उसने मारती होता है उसके मदर का भी हो पीछा करता है वो पीछा करते-करते एक स्पोर्ट पर पहुंचाता है जहां उसका बेटा गाल दिया गया होता है यह उसको हट नहीं कर सकती इसलिए वो वहाँ से चला जाता है और एक आदमि के पास आता है यह पैरलाइस्ट होता है उसे धमगाता है उसे पूछता है उसे धमगाता है पर याद में कहता है कि मैं तुम्हें मार सकता तुम्हें तुम्हें मार डालता इसने भी यह नहीं किया है मुवे के फस्ट में जो husband and wife हमें दिखाये गए थे वो अब इनके पास आता है इन दोनों को आप जगड़ा चल रहा होता है क्योंकि उनके पास रहने के लिए सही जगा नहीं होती इनके life अब बहुत बरबाद हो चुकी है वो एक दुसरे को blame कर रहे होते है तब ही ली वहा आता है उसे पुछता है कि मेरे मदर खाया है husband जोता है वो बोलता है कि मुझे ये भी नहीं पता था कि तुम्हें मदर है इसमें wife जोती है उसे कहती है कि अगर मैं तुम्हें hundred times में मार सकती है तुम्हें मार देती है मैं wish करती हूँ कि मैरे कार के नीचे तुम आ जाओ ली उन्हें कुछ पैसे देखकर वहाँ से चला जाता है ली अपने secret place पर आता है ये वही place है जहाँ movie के वस में एक आत्मी ने आत्मत्या कर ली थी अपनी मदर को ये ढोड़नी पा रहा तो वहाँ वो सो जाता है ली की मदर फिर से pretend करती है और ली को call करती है उसे कुछ लोग मार रहे है ऐसा वो pretend करती है और एक location भी उससे देती है ये वही building है जहाँ से ली ने एक आदमी को cripple कर दिया था ली नीचे आता है वो pretend कर रही होती है कि उसे धकलने वाला है वो जोर से जिला दी कि प्लीज मुझे म मत मारो प्लीज मुझे मत मारो ली फिर बच्ताने लग जाता है ली को लगता है कि उबर कौन है और उसे को कहता है कि मुझे मार दो यह सब मेरी गलती है प्लीज मेरी मॉम को जाने दो उसे बहुत ही पच्ता होता है और उनने लग जाता है ली का पीछा कहता है एक worker की मदर वहाँ आया हुती है, उसका सन मर चुका है, उसका बदला लेने के लिए वह मदर को ढखिल देने वाली होती है, पर मदर खुद से ही गिर जाती है, गिर कर वो मर जाती है, जहां मदर और ली इन दोनों ने एक पेड प्लांड किया था, वहाँ वो गड़ा होता है, इस गड़े पर यह जो स्विटर था, इस बॉड़ी के लिए वो बना रही थी, ली फिर जो हस्बर अन वाइफ थे, उनके पास आता है, जो वाइफ थी, उसके गाड़ी के नीचे वो अपने आपको बान लेता है, वो अपने बोला था, यह तुम्हें गाड़ी से गुजल दू, ऐसा उ मर जाएगी, तो इसे बहुत ही तकलिफ होने वाली है, इतनी तकलिफ, उसे अगर कोई मार दे, तब भी नहीं होगी, वो ली को डारेक्ली नहीं मार सकती थी, इसलिए उसका यह प्लान था, ली को छोड़ कर चली गई थी, तो उसे अब पश्चाताब हो रहा था, वो जब इसे फिर से मिलने के लिए आई, तब उसने देखा, यह कितना घटे आद में बन चुका है, यह लोगों को हर्ड कर रहा है, इन सब चीज़ों के लिए, वो अपने आपको ही ब्लेम कर रही थी, क्योंकि अगर वो अपने बच्चों को छोड़ कर नहीं चली जाती, तो ऐसा नहीं बनता, इतने सारे लोग नहीं मरते, अपने बच्चों को खोने का दर बहुत सारी मदर्स को नहीं होता, इसलिए अपने पापों का प्राहिशित हो करना चाती थी, इसलिए ली के साथ उसने एक फेक अटेजमेंट चुड़ा ली, ली का स्ट्रस पाने के लिए एक वर जैसे मदर का ब्लान था, कि बहुत ही पेन में होगा और सुसाइड कर लेगा, वैसे ही अब हुआ, ली भी बहुत ही पेन में था, वो कभी भी अच्छी लाइफ नहीं जी सकता था, इसलिए उसकी मदर के पास यहीं अप्शन था, कि अगर वो अपने आपको मार देगा, तो उसे भी शानती मिल जाएगी, ली की मदर लास्ट रए अपना मोक्ष पा लेती है, अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजएगा, मैं बहुत सारी मुर्ज लेकर आत रहता हूँ, तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइ आत रहता हूँ